भारत की आजादी के 75 साल पूरे होने के उपलक्षे में डियेवी कॉलेज और टू पंजाब बी एन एन्सीसी की और से फिट इंडिया फ्रीडम रन का आयोजन कमांडिंग ओफिसर करनल पी काबथियाल की अध्यक्षता में किया गया जिसमें मेजर डॉक्टर एसके तुली के कुशल मार्ग दर्शन में एन्सीसी ग्रूप मोख्याले जलंधर के निर्देशा नुसार ये कारेकराम आयोजित किया गया जिसमें टू पंजाब बॉइज बी एन टू पंजाब गर्ल्स बी एन और वान नियर स्क्वाडन एन्सीसी जलंधर के कैडट्स और पी आई स्टा कंपनी बाग चौंक से होते हुई सिवल लाइन तक निकाली गई इस अफसर पर मेजर तुली ने कैडट्स को संबोधित करते हुए बताया कि इस दौड का उदेश्य लोगों को अपने धैनिक जीवन में दौडने और खेलकुद जैसी फिटनेस गतिविधियों को अपनाने के लिए प्रुत साहित करना और बच्चों को स्वास्थे और फिट जीवन शली अपनाना है इस दौरान कैड़ेट्स को जलपान भी करवाया गया इस मौके पर कुलदीप शर्मा प्रचारे डॉक्टर एसके अरोडा लेफटिनेंट करनबीर सिंग लेफटिनेंट राहुल मेजर हरभजन सिंग, केर टेकर ओफिसर सुनील ठाकुर दर्शन सिंग, गर्ल्स कैड़ेट इंस्ट्रक्टर पारवती सहत अने कैड़ेट्स भी मौझूद रहे। जालंधर से हल चल के लिए सुदेश भगत की रिपोर्ट अब हम सब प्लज लेंगे इस Fit India Freedom Run के लिए मैं शबत लेता हैं लेती हूँ कि मैं प्रती दिन व्याम करके अपने शुरीर को सुवस्त रखूँगा मैं अपने दिन चार्या को आलत से मुक्त रखूँगा और मेरे शुरीर के मुटापे तना आदी से मुक्त रखूँगा मैं शुपत लेता हैं लेती हूँ कि मैं अपने परिवार को नियत वयाम करने को प्रेरित करूँगा वेलिम अपने रखूँगा The main objective of this Free to India Freedom Run is to commemorate the 75 years of India's indepardence and its glorious heritage, culture and this basic aim of thisourse R soybean avaos the freedom from obesity, from laziness, from anxiety, stress and keep the citizens of India, rather the youth of India fit. and this concept has been conceptualized by the Prime Minister Shri Nirendra Modi on 13th of March 2021 and then it was organized by the NCC group Hatticah Jalandar and this idea has been again translated to the various colleges and schools of artistic Jalandar